Hello friends, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज 10 फरवरी 2023 और आप सभी लोगों को पता है कि UP B.Ed Entrance Exam 2023 का ऑनलाइन फॉर्म आज से स्टार्ट हो गया है। तो बहुत सारे छात्र सुबह से कमेंट कर रहे थे कि सर फॉर्म भरने में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या क्या चीज़ें लगेंगी, कैसे फॉर्म भरना है, इसकी एक स्पेशल वीडियो बना दीजिए। तो मैंने सोचा इसकी एक स्पेशल वीडियो बना देता हूँ, सभी लोगों को जवाब देने से बढ़िया है। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरी ज़रूर देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद किसी से भी आपको पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी और फॉर्म आपका गलत नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी B.Ed Entrance Exam की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। और B.Ed Entrance Exam 2023 की जो है तैयारी भी कराई जा रही है हमारे चैनल पर। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। डेली सुबह नौ बजे आपकी सामान्य ज्ञान की क्लास होती है, डेढ़ बजे Hindi की क्लास होती है, शाम साढ़े छः बजे सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लासेस होती हैं। तो इस बार सरकारी सीट लेना है तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके जुड़ जाएं। जो डेली क्लासेस होती हैं उन क्लासेस को देखें और प्रॉपर आप लोग नोट्स बनाएं। बहुत सारी क्लासेस हो गई हैं, पिछले दो महीने से तैयारी कराई जा रही है, तो आप लोग क्लासेस को जाके देखें जो भी क्लासेस आप लोगों से छूट गई हैं। ठीक है, चलिए बीएड से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि फॉर्म भरने में क्या क्या लगेगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले आपके पास होना चाहिए एक वैलिड मोबाइल नंबर। ठीक है, जो काउंसलिंग होते होते तक आपका मोबाइल नंबर रहना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ओटीपी वाला सिस्टम रहता है। ठीक है, कभी-कभी मांग लेता है, कभी-कभी मांगता भी नहीं है। तो मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। ठीक है, दो मोबाइल नंबर मांगे जाएंगे, एक अल्टरनेटिव मांगा जाएगा, तो एक आपका पर्सनल होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद एक वैलिड ईमेल आपकी होनी चाहिए। ठीक है, ईमेल आपकी होनी चाहिए। उसके बाद आपका जो है, जो ईमेल आप लोग देंगे तो उसमें आपका पासवर्ड वगैरह आएगा। ठीक है, मोबाइल नंबर पे भी आएगा, हालांकि वो डिलीट वगैरह हो जाते हैं, बट ईमेल पे आपका जो हो लॉगिन करने का जो पासवर्ड रहेगा वो हमेशा पड़ा रहेगा। तो ईमेल का पासवर्ड वगैरह अच्छे से याद करे रहिएगा। ठीक है, क्योंकि ये सब चीज़ें हमेशा काम देती हैं। ठीक है, जब तक आपका एडमिशन नहीं हो जाता है। उसके बाद आपका जो है आईडी प्रूफ होना चाहिए एक। ठीक है, इस बार तो आईडी प्रूफ कुछ भी आप लोग लगा सकते हैं, मतलब फ़ोटो आपकी आईडी में लगी होनी चाहिए। आईडी में आप लोग आधार देख सकते हैं, ठीक है, पैन कार्ड देख सकते हैं, डीएल देख सकते हैं, ठीक है, पासपोर्ट देख सकते हैं। तो ये चीज़ें आप लोग देख सकते हैं एंड वोटर आईडी देख सकते हैं आप लोग। ठीक है, वोटर आईडी देख सकते हैं, ये भी आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें आप लोग आईडी में अपना देख सकते हैं। उसके बाद आपका जो है टेंथ का मार्कशीट होना चाहिए। ठीक है, टेंथ का मार्कशीट होना चाहिए। ये सब अपलोड होंगे डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, अगर आपके पास ओरिजिनल नहीं है, फोटोकॉपी है, तब भी आप लोग अपलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, एडमिशन भी आपका लोकल मार्कशीट से हो जाएगा, जीरोक्स से हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए। ठीक है, और बीएड मैं बता दूं दो वर्ष का ही होगा। ठीक है, चाहे आप लोग यूजी किए हो चाहे पीजी किए हो, चार वर्षीय एक वर्षीय नहीं होगा इस बार भी। ठीक है, तो ट्वेल्थ की मार्कशीट एंड अगर आपका यूजी कंप्लीट है यानी कि ग्रेजुएशन कंप्लीट, तो आपका ग्रेजुएशन का जो है मार्कशीट होना चाहिए। और जैसे इस बार आप लोग आप अपेयरिंग में आप लोग फॉर्म भरेंगे तो आपकी जो है सेकेंड ईयर की मार्कशीट होनी चाहिए अपलोड करने के लिए उसमें। ठीक है, तो सेकेंड ईयर की मार्कशीट आप लोग अपलोड कर सकते हैं। जैसे जिनका फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का रिजल्ट ही नहीं आया, प्रमोट है तो प्रमोट वाले ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। तो अपेयरिंग वाले भी फॉर्म भर सकते हैं जिनका इस बार फाइनल ईयर है, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन। अब देखिए 50% जो है इसमें रूल है, जनरल ओबीसी वालों का जो है ग्रेजुएशन में होना चाहिए 50%, और एस सी एस टी का 50 से कम है तब भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे आप जनरल ओबीसी वालों को जैसे ग्रेजुएशन में 50% नहीं है तो उनका फिर पीजी में आपका होना चाहिए 50%, ठीक है। और जो लोग जैसे बीटेक किए हैं ना, बीटेक B.E वगैरह किए हैं ना, तो उनका 55% उसमें होना चाहिए, ये सभी के लिए, ठीक है, ऑल कैटेगरी के लिए, B.E बीटेक वालों के लिए 55% होना चाहिए। चलिए अब जिनका जैसे नहीं होगा यूजी में तो वो लोग ऑलरेडी कर रहे होंगे पीजी, तो पीजी अगर आपका फाइनल ईयर है तो आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। अगर फोर्थ सेमेस्टर आपका इस बार है तो थर्ड सेमेस्टर की मार्कशीट आप लोग अपलोड कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, आप लोग यही गलती कर देते हैं, जैसे बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे उनका ऑलरेडी यूजी कंप्लीट होगा और उसमें 50% होगा भी उसमें, ठीक है। और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे पीजी कर रहे होंगे, ठीक है, तो पीजी के वो लोग मार्कशीट लगा देंगे, ठीक है। जब आपको कुछ बेनिफिट नहीं मिल रहा है, जब 2 वर्ष का ही होगा यूजी के बेस से भी और पीजी के बेस से भी, तो आपको पीजी की मार्कशीट नहीं लगाना है अगर आपका यूजी में 50% ऑलरेडी है तो, ठीक है। ये आप लोग करते रहें, कोई दिक्कत आपकी नहीं है, ठीक है। लास्ट ईयर है आपका तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो ये है हो गई मार्कशीट के बारे में। उसके बाद जाति, जाति सबका नहीं लगेगा, ठीक है। जनरल एस सी एस टी वालों को नहीं लगेगा, ये ओबीसी वालों का लगेगा, ठीक है। एंड आपका जो है आय लगेगा, आय प्रमाण पत्र, ये भी सबका नहीं लगेगा, ओबीसी वालों को लगेगा, ठीक है। डेट वगैरह आप लोग जाके देख सकते हैं, सुबह वाली में वीडियो में मैं बता दिया हूँ कि किस डेट से किस डेट तक आपका होना चाहिए, डेट आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट है तो आप लोग अपना ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट अपना अपलोड कर सकते हैं। अब जैसे भारांक आपको लेना है 15 नंबर 10 नंबर, जो जो अलग अलग कैटेगरी में रहता है, जैसे आपका स्पोर्ट का कुछ सर्टिफिकेट है, ठीक है, तो वो नोटिफिकेशन आप लोग जाके देखिए, उसमें पढ़िए, जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है उनमें से तो आप लोग अपना अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाद में कुछ नहीं मिलता है, ठीक है, तो आप ही फॉर्म भरते समय आप लोग कर दीजिएगा। अगर आप लोग दृष्टिबाधित हैं, ठीक है, विकलांग वगैरह हैं, तो आप लोगों के पास सर्टिफिकेट होगा तो वो अपलोड करिए, 5% आपको जो है छूट इसमें मिलेगी, ठीक है। अब देखिए तर्जनी में बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। तर्जनी में कौन सा लगाया जाता है, ये देखिए आप लोगों का हथेली होगा इस तरीके, अंगूठा के बगल वाला ये आपको जो है लगा के आपको उसमें अपलोड करना होगा। ये वाली अंगुली का आपको लगाना है फिंगर, ठीक है। फिंगर प्रिंट मांगेगा तो ये वाली अंगुली का लगाना है आपको, ठीक है। ये तर्जनी लिखा हुआ हुआ है, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, गलत मत करिएगा क्योंकि फिर बायोमेट्रिक में आपका लगवाएंगे एग्जाम सेंटर में, ठीक है। ये साथ ही इस वीडियो हम लोग बात करेंगे UP B.Ed Entrance Exam 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की बुक। आप लोग गाइड लेना चाहते हैं तो चक्षु प्रकाशन की गाइड ले सकते हैं। इस गाइड बुक में आपको जो है सत्ताईस सौ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे। नए पैटर्न पर आधारित है यह पुस्तक। यहाँ पे देख सकते हैं विषय सूची यहाँ पे दी गई है एंड यहाँ पे इसका जो है विषय सूची है एंड यहाँ पे एग्जाम पैटर्न यानी कि परीक्षा का जो है प्रारूप यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा सिलेबस जो है कंप्लीट किया गया है इस बुक में, चक्षु प्रकाशन की बुक में। यहाँ पे 22 का पेपर भी लगाया गया है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर के पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे, हर क्वेश्चन का सोल्यूशन भी आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगा। तो बेहतरीन तैयारी के लिए आप लोग चक्षु प्रकाशन की बुक से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। हर मार्केट पे आपको जो है ये बुक्स मिल जाएंगी। प्रैक्टिस सेट की बुक भी आती है चक्षु प्रकाशन की, इसमें आपको उनतालीस सौ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर, पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिलेंगे। तो दोनों पुस्तकें ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मिल जाएंगी। ऑनलाइन लेना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप लोग परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्म आपको अच्छे से भरना है, कल भी आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। अब तो फॉर्म स्टार्ट ही हो गया है। कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और हाँ, ये गलती मत करना, नहीं तो बाद में आप लोग पछताएंगे, ठीक है। देखिए, जैसे अगर आप लोग बीए किए हैं, बीए किए हैं तो आप लोग आर्ट में आएंगे। अब बहुत सारे लोग फिर उसमें कर देंगे बीएससी कर देंगे, तो ये बाद में नहीं चेंज होता है, फिर आपको वही साइंस मैथ के ही क्वेश्चन आपको सॉल्व करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये गलतियाँ मत करना, जो भी आपकी स्ट्रीम है वही आप लोग करिएगा। आर्ट से हैं तो आर्ट उसमें भरिएगा, साइंस से हैं तो साइंस भरिएगा, एग्रीकल्चर से हैं तो एग्रीकल्चर करिएगा, कॉमर्स से हैं तो कॉमर्स आप लोग करिएगा। तो ये छोटी छोटी गलती आपको नहीं करना है, बाकी तो सब परिवर्तन हो जाएगा, यही आपका परिवर्तन नहीं होता, फिर बाद में आप लोग पछताएंगे, ठीक है। तो अच्छे से फॉर्म भरिए, कुछ भी ना समझ में आ रहा हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जो है हमसे अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, या इंस्टाग्राम पे आप लोग फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर से जरूर आप लोग सब्सक्राइब करें। इस चैनल से आपको बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट मिलती रहेगी। Thank you so much.